Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. English study में आप सभी का स्वागत है। तो जैसा कि सभी एग्ज़ाम्स में हमारे पास UNSEEN PASSAGE हमें आते हैं, यहाँ पर हम UNSEEN PASSAGE एग्जामिनेशन 220 को कवर करेंगे और देखते हैं कि कैसे हम अपने आंसर्स का पता लगाते हैं। तो पैसेज नंबर 3 है, एज अ प्रैक्टिस यहाँ पे मैं पैसेज नंबर 3 है आपके लिए एक बार मैं पढ़ता हूँ और उसके बाद आंसर्स बताऊंगा। तो देखिए, आजकल जो पैसेज आते हैं वो ऐसे हैं कि आपको direct word to word answer आपके पैसेज में नहीं मिलेगा, थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। ओके, थोड़ा सा दिमाग आपको लगाना पड़ेगा। तो <clears throat> तो मतलब वर्ड टू वर्ड पहले जो हुआ करता था कि पहले के पैसेज होते थे कि यहाँ पे लिखा है रीना भूखी है, तो डायरेक्टली क्वेश्चन पूछता था कि रीना क्या है, तो आंसर दे देते लोग देख करके रीना भूखी है। ओके, सो ऐसा नहीं है। अब, अब आज के टाइम में जो है कुछ अलग टाइप से रहेगा कि रीना थक चुकी है और वो कुछ खाना चाहती है, तो बताइए फिर क्या रीना कैसी है, तो देन आपको आंसर देना पड़ेगा अगर वो खाना चाहती है और वो बहुत थक चुकी है, इसका मतलब वो मुझे बहुत भूख लगी है। तो इस तरीके की साइकोलॉजी को लेकर के आजकल के पैसेज आपको SOLVE करने हैं। समझ में आ गया? मतलब ये मत सोचिए कि आपको डायरेक्टली आंसर मिल जाएगा। दूसरी चीज, आपको पैसेज करते समय दो चीज का बहुत ध्यान होना चाहिए, एक साइनोनिम और एक एंटोनिम। साइनोनिम मतलब आपके पास जो वर्ड है, जैसे आपके पास लिखा है बी, बी का मतलब होता है क्या, होना। ओके, हैपन, हैपन का मतलब क्या होता है, होना। तो साथ ही साथ अब इसका साइनोनिम पता होना चाहिए क्या होता है, अकर। क्या होता है, अकर। ओके, इसके बाद आपको एंटोनिम पता होना चाहिए। एंटोनिम मतलब कि विलोम शब्द, एंटोनिम मतलब विलोम शब्द। कई बार क्वेश्चन में क्या देता है कि इसका विलोम शब्द बताइए, तो आपको वहां पे भी बताना पड़ सकता है। चलिए खैर स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर को, पढ़ते हैं। Hema lay on her bed staring at the stars stuck on the ceiling of her room. Hema लड़की का नाम है, ले ऑन हर बेड, अपने बेड पर लेट जाती है। ओके, स्टेयरिंग, स्टेयरिंग मतलब कितनी घूर करके देखने को बोलते हैं स्टेयर करना। स्टेयर करना मतलब टकटकी लगा करके देखना। क्या होता है? टकटकी लगा करके देखना। आपने सुना होगा सर सी होता है देखने का मतलब, जी हाँ, ओके, सी होता है। तो स्टेयरिंग का मतलब होता है टकटकी लगा के देखना। At the stars stuck on the ceiling of her room. Stuck मतलब होता है चिपके होना, धंसे होना, चिपके होना, मतलब उसकी यहाँ पे सीमा सो रही है और वो अपने सीलिंग पे कुछ स्टार्स हैं, ओके, जो उसकी सीलिंग पे स्टक है, मतलब बनावटी वाले स्टार, बनावटी वाले जो स्टार होते हैं ना, लोग घर में सजावट के लिए अपनी सीलिंग पे लगा लेते हैं, वो वाले स्टार को ये देख करके सीलिंग पे देख रही है। She was upset as none of the clothes seem to fit her. वो बहुत अपसेट है, बहुत व्यथित है, बहुत दुखी है कि as none of the, as का मतलब है यहाँ पे क्योंकि, एज का मतलब क्या है यहाँ पे, क्योंकि, क्योंकि none of the cloth, none of मतलब कोई नहीं, नन मतलब कोई नहीं, सीम टू फिट हर, उसके ऊपर फिट हो रहा है, मतलब कोई भी क्लोथ उसके ऊपर फिट होने सा लग नहीं रहा।
क्योंकि
सीम टू मतलब समझ में नहीं आ रहा उस तरीके से जो होना चाहिए, मतलब उसके ऊपर फिट होने सा समझ में नहीं आ रहा है। She wore them again one by one, उसने एक बार फिर से उनको वोर, वोर क्या होती है, वेयर का, वेयर का second form, W A R E, wear मतलब पहनना, वोर का सेकेंड फॉर्म, ठीक है ना, हाँ वियर का सेकेंड फॉर्म वोर, ओके।
वियर का सेट
<clears throat> तो भाई उसने पहना, she wore them again one by one, उसने एक एक करके फिर से पहना, but they were either too tight, either या तो, आइदर का मतलब या तो, अब याद रखना जब भी आइदर का इस्तेमाल होता है तो साथ में कहीं ना कहीं और आएगा, इन दोनों की जोड़ी होती है, इसलिए इनको बोलते हैं आइदर और, आइदर।
या और
ऐसे ही जब नाइदर का यानी नीदर का इस्तेमाल होता है तो नीदर के साथ भी आता है नॉर, तो इनके पेयर बनते हैं, या तो ईदर और या तो नीदर नॉर, इनको आइदर और नाइदर नॉर भी कहते हैं, मतलब लोकल टाइप की लैंग्वेज में, बट ईदर और नीदर नॉर।
नो
क्या कह रहा है, but they were either too tight, या तो बहुत टाइट थे, और टू शॉर्ट, या तो बहुत छोटे थे। Okay, a cupboard of full clothes and she could not wear any of them. उसके पास एक कबर्ड, कबर्ड यानी अलमारी, कबर्ड यानी अलमारी का एक हिस्सा कबर्ड कहलाता है।
अलमारी
A cupboard of full cloth, उसके पास एक पूरा अलमारी जो है भरा हुआ है कपड़ों से। And she could not wear any of them. देखो कुड मतलब होता है सकना, कुड मतलब सकना, और वो कुड मतलब कैन की पास्ट फॉर्म है, और वो उसको नहीं पहन सकी, नहीं पहन सकी थी, उनमें से किसी को भी पहन नहीं सकी थी। She then had a bright idea, तो तब उसके पास में bright idea, she then had a bright idea, यहाँ हैड का मतलब है आया या प्राप्त हुआ, उसे एक बहुत चमकीला आइडिया प्राप्त हुआ। Her eyes lit up and she ran to her mother's room. Her eyes lit up, उसकी आँखें एकदम से खुली, okay, lit up and she ran, ran मतलब दौड़ी, रन का second form, her mother's room, उसकी माँ के कमरे की तरफ। माँ आई नीड न्यू क्लॉथ्स, माँ मुझे नए कपड़े चाहिए। शी सेड, उसने कहा, but only after I donate all my old clothes to charity. Okay, but only I donate all my clothes to charity, और तभी मैं लूँगी जब मेरे सारे क्लॉथ को आप डोनेट कर दो, मतलब दान कर दो, दान कर दो।
डिस्ट्रीब्यूट
डोनेट मतलब डिस्ट्रीब्यूट नहीं, दान होता है। डिस्ट्रीब्यूट का मतलब होता है बांटना, डोनेट का मतलब दान करना। ऑल माई ओल्ड क्लॉथ्स, मेरे सभी पुराने क्लॉथ्स टू चैरिटी। चैरिटी मतलब समाज सेवा, चैरिटी मतलब समाज सेवा, परोपकार, दूसरों का हित करना, गरीबों की मदद करना, इस टाइप से चैरिटी में बांटना होता है।
समास
No more amassing of clothes, okay, no more amassing of clothes.
तो no more amassing of clothes का मतलब, एमेसिंग का मतलब होता है जमावड़ा, मतलब वो कहती है अब मेरे पास इन, मैं क्लोथ्स को जमा नहीं करूँगी, इनकी मैं जमघट नहीं बनाऊँगी, इनका मैं जमावड़ा नहीं करूँगी। Her mother smiled and hugged her, उसकी मदर ने स्माइल किया, उसे हग्ड हर मतलब सीने से लगा लिया। She did have a kind daughter, okay, उसके पास एक कैसी डॉटर थी, दयालु डॉटर थी। ओके, तो आइए अब करते हैं इसके क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है 71। ओके, तो 71 का क्वेश्चन पढ़ता हूं मैं। Hema lay on her bed because, okay, Hema जो है अपने बेड पे लेटी हुई थी। क्यों लेटी हुई थी? फर्स्ट वॉज टायर्ड, ओके, वो थक गई थी। दूसरा look, liked looking at stars, liked looking at stars मतलब लाइक मतलब पसंद कर रही थी स्टार्स को देखना ऊपर। Was wondering what to wear, okay, वो चिंतित थी कि क्या पहने। Okay, was a lazy girl, वो बहुत मतलब लेजी टाइप की गर्ल थी।
आलसी।
भाई आलसी का जिक्र तो कहीं हुआ नहीं है, मतलब ये ऑप्शन बिल्कुल गलत है, ये वाला ऑप्शन बिल्कुल गलत है।
गलत।
अब इसके बाद आपने कौन सा ऑप्शन लगाया है युवराज? 71 में चार ऑप्शन से आपने कौन सा लगाया? देखिए उसमें
बी।
71 का आपने बी लगाया, लाइक्ड लुक एट स्टार्स। भाई कहीं पर लिखा है कि उसे स्टार्स पसंद देखना, देखना अच्छा लगता था? बताइए कहीं पर उसे स्टार्स देखना अच्छा लगता था, लिखा है क्या यहाँ पे? नहीं, नहीं लिखा है। तो देखो वो क्या थी, वो अपसेट थी। वो क्या थी?
अपसेट।
अपसेट थी। इस वजह से वो स्टार्स जो फंसे हुए थे उनको देख रही थी, क्योंकि क्या करती भाई, स्टार्स तो ऊपर हैं। तो वो क्या थी, वो वंडरिंग थी, वो चिंता में थी, ओके, असमंजस में थी। असमंजस मतलब क्या करें क्या ना करें, इस स्थिति में ही थी। व्हाट टू वियर, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? सी। क्या होगा इसका correct answer? C. What was wondering, okay, was wondering what to wear. तो पहले क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 72। She could not wear any of the clothes because, लो भाई तो क्लोथ्स के कोई भी वो नहीं पहन सकती थी। कौन सा ऑप्शन लगाया इसमें आपने? पहला ऑप्शन है दे वर नॉट फैशनेबल, वे फैशनेबल नहीं थे, उनमें फैशन नहीं था। दे वर टू कलरफुल, भाई कलरफुल की तो बात ही नहीं हुई है, ये भी नहीं हुई है, फैशनेबल की बात नहीं हुई है। She did not know what to choose, वो जानती नहीं थी कि मुझे सेलेक्ट कैसे करना है। और आंसर क्या था? None of them fitted her exactly, उसको कोई भी फिट नहीं हो रहे थे। Next, the synonym of the word amazing, वाह भाई आ गया सिनोनिम, मतलब आपको क्या बताना है? मिलता जुलता। सिनोनिम मतलब पर्यायवाची। अमेजिंग का मिलता जुलता आपने क्या लिखा है? कलेक्ट, सॉरी अमेजिंग नहीं है बेटा, ये अमेसिंग है, अमेसिंग है, क्या है ये? एमेसिंग। और एमेसिंग मैंने अभी आपको बताया था, एमेसिंग का मतलब होता है जमावड़ा। क्या होता है जी? जमावड़ा, यानी कि बहुत सारी चीजें इकट्ठा करना। तो बताओ भाई क्या होगा? कलेक्टिंग इकट्ठा करना, डिस्ट्रीब्यूटिंग बांटना, शेयरिंग मिलके साझा करना, गिफ्टिंग किसी को गिफ्ट देना। बताइए।
कलेक्टिंग।
बिल्कुल सही। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा? कलेक्टिंग। ओके, असामिंग मीन्स होता है कलेक्टिंग, इकट्ठा करना, इकट्ठा होना, ठीक है ना। 73 का A is the correct answer. Next question है हेमा। भाई हेमा लड़की का नाम है ना, हेमा क्या है? क्या ऑप्शन लगाया भाई आपने युवराज 74 का? क्या? ओ माय गॉड, ग्रीडी। ग्रीडी मतलब होता है लालची। ये लालची कहाँ है लड़की भाई, कितनी प्यारी लड़की है। तो ये लड़की चैरिटेबल है, सेल्फिश भी नहीं है। ओके, बताइए कौन सी लड़की है? 74 का करेक्ट आंसर है क्या? चैरिटेबल। क्या है ये? चैरिटेबल। चैरिटेबल मतलब दान करती है, लोगों की मदद करने में विश्वास रखती है। तो इसका करेक्ट आंसर था क्या? Charitable. Okay, the opposite of the word donate. Donate का अपोजिट वर्ड देखो भाई, डोनेट मतलब दान देना, डोनेट मतलब दान देना, तो देने का उल्टा क्या होगा भाई? प्राप्त करना। तो 75 का गिव मतलब भी देना होता है, डिस्ट्रीब्यूट मतलब भी बांटना होता है, स्पेंड मतलब होता है खर्च करना। तो आंसर क्या होगा? रिसीव। रिसीव मतलब प्राप्त करना। तो इसमें भी आपको 1 मार्क्स मिल जाएँगे अगर ये सही है तो। चलिए ठीक है, तो आपने समझ लिया इस पैसेज को कैसे SOLVE करना है। चलिए अगले पैसेज पे आते हैं, ये भी देखेंगे आपके कैसे क्या, कौन सा गलत हुआ है कौन सा सही हुआ है, इसको भी आप मैच करिए। ओके, चलिए काफ़ी बड़ा पैसेज है, इसको वन बाई वन में पढ़ता हूँ। देखिए क्या है, to be fit and healthy you need to be physically active. Fit, fit मतलब चुस्त दुरुस्त, एंड हेल्दी मतलब स्वस्थ। चुस्त दुरुस्त और हेल्दी स्वस्थ रहने के लिए आपको फिजिकली एक्टिव होना पड़ेगा। फिजिकली एक्टिव मतलब हाथ पैर चलाते रहना होगा। Regular physical activity protects you from serious disease. आपकी जो रेगुलर फिजिकल एक्टिविटी है, रेगुलर फिजिकल एक्टिविटी मतलब कि हलचल वाली कुछ हरकतें, समझ गए ना। फिजिकल एक्टिविटी एक काम कर लीजिए, मतलब इसको कसरत समझ लो। क्या समझ लो? कसरत करना, एक तरीके से व्यायाम करना। प्रोटेक्ट यू, आपको बचाती हैं फ्रॉम सीरियस डिजीज, खतरनाक बीमारियों से, लाइक ओबेसिटी मोटापा, हार्ट डिजीज दिल के प्रॉब्लम्स, कैंसर, मेंटल इलनेस मानसिक illness, diabetes and arthritis. Arthritis क्या होता है? पैरों में जोड़ पड़ जाते हैं, जकड़न आ जाती है, उसको बोलते हैं घुटने खराब होना, arthritis. Riding a bicycle regularly is one of the best way to reduce your risk of health problem associated with the sedentary lifestyle. जी हाँ, कह रहा है कि भाई साहब यहाँ पर अगर आप साइकिल चलाते हैं तो वो बहुत वन ऑफ द बेस्ट, लाखों में से एक तरीका है, मतलब सबसे अच्छा तरीका, लाखों में से एक नहीं, वन ऑफ द बेस्ट मतलब सबसे अच्छा सर्वोत्तम तरीका है। तो reduce your risk of health problem, आपकी हेल्थ प्रॉब्लम को रिड्यूस करनी associated with the sedentary lifestyle. Okay, sedentary lifestyle का मीनिंग मैं आपको बताता हूं। तो सेडेंट्री लाइफ स्टाइल का मतलब होता है यहाँ पे एक ऐसी दिनचर्या जिसमें आप लगातार बैठते हैं, लगातार सोए रहते हैं और आपकी फिजिकल एक्टिविटी उतनी नहीं है, तो सेडेंट्री लाइफ स्टाइल इसको हम बोला करते हैं। ओके, तो आपको ये राहत दिलाती है sedentary lifestyle. Cycling is a healthy low impact exercise that can be enjoyed by people of all ages. Cycling जो है एक बड़ी एक्टिविटी है जिसको हर उम्र के लोग पसंद करते हैं। From young children to the adult adults, मतलब छोटे बच्चों से लेके बड़े तक। It is it is also fun, cheap and good for the environment. ये फन है, मज़ेदार है, चीप है मतलब सस्ती है, and good for the environment, environment के लिए अच्छी क्योंकि पॉल्यूशन नहीं फैलता है। राइडिंग टू वर्क और the shop is one of the most time efficient ways to combine regular exercise with everyday routine. Riding to work, काम के लिए जाना, और द शॉप या दुकान के लिए जाना, is the one of the most time efficient, इसमें टाइम भी आपका बचता है, एफिशिएंट वे है टाइम बचाने का तरीका, टू कंबाइन रेगुलर एक्सरसाइज, और आपके साथ ही साथ आपकी रेगुलर एक्सरसाइज को कंबाइन करता है, साथ में जोड़ करके टाइम भी बचाना और साथ ही साथ आपका एक्सरसाइज भी हो जाएगी। यस और no? Exercise <clears throat> with everyday routine, आपके डेली रूटीन में, दिन के कार्यक्रम में। An estimated 1 billion people ride bicycle every day, एक अंदाज है कि 1 बिलियन पीपल जो है हर दिन साइकिल चलाते हैं। For transport, recreation and sport, transport के लिए, रिक्रिएशन कुछ नया करने के लिए, स्पोर्ट खेल में। Cycling is a good way to reduce weight, cycling जो है अपने वजन को कम करने का बहुत अच्छा तरीका है। As it builds muscle and burns body fat, क्योंकि ये मसल को बनाता है और बॉडी फैट को कम करता है। Research suggest that by cycling for half an hour every day we can shed at least 5 kilos weight in a year. अगर रिसर्च कहते हैं कि अगर आप आधे घंटे साइकिल पर डे चलाते हैं तो आप 5 किलो वजन हर साल कम कर सकते हैं। तो ये रहा आपका पैसेज। आइए अब इस पर क्वेश्चन करते हैं। पहला, the main focus of the passage is to tell us advantages of. तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है भाई, इसका बताइए किस चीज का एडवांटेज है, कीपिंग फिट, साइकिलिंग, एक्सरसाइजिंग या रिड्यूस वेट। बताइए करेक्ट आंसर क्या है इसका।
The main focus of the passage, ऊपर दिए हुए पैसेज का मेन फोकस हमें क्या बताना है, किस चीज़ के फायदे बताना है।
कीपिंग फिट
ओके, आपने लिखा है कीपिंग फिट, बट पूरे पैराग्राफ में साइकिलिंग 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 है। कीपिंग फिट के तो और भी तरीके हैं, तो आपने क्या लगाया है, आपने लगाया है keeping fit, that is wrong. Correct answer क्या है इसका, cycling. Okay, so correct answer is cycling. Next question, so 76 का बी।
बी
77, when a writer says cycling is good for the environment, जब कोई राइटर मतलब लिखने वाला, इस पैसेज को लिखने वाला राइटर कहता है कि cycling is a good for environment, cycle वातावरण, एनवायरनमेंट मतलब वातावरण जिसमें हम रहते हैं, जिस प्राकृतिक एनवायरनमेंट में हम रहते हैं उसको बोलते हैं environment. Which of the following is not correct, इनमें से कोई, इसमें से कौन सा गलत है। Which of the following is not correct मतलब कौन सा सही नहीं है। It does not emit any unhealthy gas, cycling कोई अनहेल्दी गैस नहीं छोड़ती। बोलो सही है कि गलत है? Cycling, it does not emit any unhealthy gas, emit मतलब छोड़ना, अनहेल्दी मतलब कि नुकसानदायक, साइकिलिंग कोई नुकसानदायक गैस नहीं छोड़ती है, तो सही है कि गलत है?
नहीं छोड़ती है। सही है।
सही है, तो ये तो करेक्ट है, मतलब हमको पता करना कौन सा गलत वाला, ये तो करेक्ट है भाई। अगला, it can run without petrol और डीजल, ये बिना पेट्रोल डीजल के रन करती है, ये भी सही है।
सही है।
It does not pollute air, ये पॉल्यूट भी नहीं करती एयर को, सही की गलत बात, सही है।
ये भी सही है।
It can be ridden by all age group,
नहीं।
it, it can ridden by all age group, okay, तो ये भी सही है, इसको हर एज ग्रुप के लोग लगा सकते हैं।
group.
भाई इसमें क्या बताना है अपन को, बताना है कि नॉट करेक्ट, इसमें से सही नहीं है, तो 77 का कौन सा सही है नहीं भाई, it can be ridden by all age groups, इसको ऑल एज ग्रुप, हाँ थोड़ा सा मिस्टेक यहाँ पे आ गया है कि 2 महीने का बच्चा नहीं चला सकता है, बिल्कुल सही बात है, एग्जैक्टली।
गलत। दो महीने का बच्चा चला सकता
तो यहाँ पे जितने भी, आ, अब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना है। अब देखिए ऊपर देखिए, यदि ऊपर देखें आप तो देखना मजे की बात है, आ, ये देखो भाई क्या लिखा है, it can be enjoyed by the people of all ages, लिखा है ना, लिखा है ना। मतलब अब यहाँ पे देखिए पैसेज आपको क्या सिखा रहा है कि ये नहीं कि आप इसके ऊपर जाइए, अपना खुद का भी थोड़ा दिमाग लगाइए भाई। ऑल एजेस का मतलब यह है लगभग लगभग सारे एज के लोग इसको चला सकते हैं। बच्चा 4 साल से लेकर के 80 साल का बूढ़ा भी साइकिल चलाता है, बोलो चलाता है कि नहीं चलाता है? इवन 3 साल के बच्चे भी चलाने लगते हैं, 2 साल के बच्चे भी छोटी वाली साइकिल चलाने लगते हैं। बट आप कहो 1 महीना का बच्चा चलाएगा तो नहीं चला सकता।
एक साल का
इसलिए यहाँ टेक्निकली दिमाग लगाने की बात भी बात की जाए तो कौन सा ऑप्शन सही है यहाँ पे, डी।
डी।
ओके, तो 77 का कौन सा सही है, डी।
डी।
राइट किया आपने, फुल मार्क्स मिलेंगे। अगला क्वेश्चन है आपके पास में, the word which means the opposite of the word sedentary. Okay, sedentary मैंने क्या कहा, इनएक्टिव टाइप का, आपको अपोजिट बताना है, इनएक्टिव। इनएक्टिव मतलब लेटे रहो, बैठे रहो। जैसे मेरी लाइफ स्टाइल है दैट इज कॉल्ड सेडेंट्री। क्या है वो?
सेवन
बैठने वाली। मेरी फिजिकल एक्टिविटी कम है तो दैट इज कॉल्ड सेडेंट्री। तो आपको बताना है ऐसी लाइफ स्टाइल जो सेडेंट्री का अपोजिट हो, है ना, सेडेंट्री का अपोजिट।
एक्टिव
तो सेडेंट्री का अपोजिट क्या होगा भाई साहब? बिल्कुल सही, एक्टिव। क्योंकि सेडेंट्री मतलब मेरी लाइफ स्टाइल कैसी है? इनएक्टिव है, बैठने वाली है, लेटने वाली, सोने वाली। तो अपन को क्या चाहिए? इसका उल्टा, क्योंकि देखिए यहाँ पे अपोजिट बोला है, अपोजिट मतलब एंटोनिम, और इसका एंटोनिम क्या बनेगा? एक्टिव। समझ में? 78 का आपने क्या लगाया था भाई साहब? ओके, नहीं लगाया था, कोई बात नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Active. A low impact exercise one which is low impact, low impact exercise कौन सी होती है? Not tiring, not costly, not efficient, not boring. Low impact exercise कौन सी हुआ करती है? लो इंपैक्ट एक्सरसाइज वो होती है जो आपको बहुत ना थकाए, जो आपको बहुत ना थकाए।
ना
तो आंसर लो इंपैक्ट मतलब आपके शरीर पे कम असर डाले, है ना। तो लो इंपैक्ट एक्सरसाइज क्या है आपकी? साइकिलिंग। क्या है?
साइकिल।
कर भी लो, ज़्यादा पता भी नहीं चलता है कि हमने बहुत मेहनत करी है। बट यदि आप स्विमिंग करके आएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा इंपैक्ट पड़ेगा, आके नींद आने लगती है, बहुत थका देता है। ये सुनो, तुमने तो स्विमिंग की है ना?
हाँ।
हाँ, इंपैक्ट डालती कि नहीं डालती है? तो स्विमिंग कैसी है?
हाथ पे
हाथ पैर दर्द देते हैं, वो हाई इंपैक्ट है, बट ये कैसी है? लो इंपैक्ट।
लो इम्पैक्ट
चलिए, तो आंसर इसका क्या है? ए।
ए।
ओके, आपने नहीं लगाया था, आंसर ए है। अगला क्वेश्चन है, regular cycling helps us in all of following except two. Regular cycling, नियमित रूप से साइकिल चलाना हम लोग की हेल्प करती है all of the following except two, इन चीज़ों को छोड़ करके, एक कोई चीज़ को छोड़ करके रेगुलर साइकिल हमारी हेल्प करती है साइकिल चलाना। पहला, reduce fat and strengthen muscle, मोटापा कम करती है और स्ट्रेंथ, मसल को स्ट्रेंथ करती है। सही बात की गलत बात?
ये तो करती है।
ये तो करती है। Combine fun with work, combine fun with work, काम के साथ मजे भी देती है।
हाँ।
हाँ, कंबाइन फन विद वर्क, देखिए ये थोड़ा सा मेरे को डाउटफुल लग रहा है। तीसरा है प्रिवेंट सीरियस एक्सीडेंट, हाँ भाई एग्री, साइकिलिंग से सीरियस एक्सीडेंट नहीं होता है। रिमेन हेल्दी, ये बात भी सही है। देखिए फन नहीं है यहाँ पे, यहाँ पे फन नहीं होगा। वर्क तो कर भाई, काम करते हुए आप साइकिलिंग नहीं कर सकते हो, काम करते हुए आप cycling.
नहीं कर
Combine fun with exercise, fun with, हाँ आप काम करोगे ऑफिस में, आप काम कर रहे हो तो वर्क के साथ आप मजा कैसे ले लोगे भाई, है ना।
एक्सरसाइज।
तो ये ऑप्शन इसका गलत है। Combine fun with work, no, आपको हेल्दी रखती है, एक्सीडेंट से रोकती है, रिड्यूस फैट करती है, but combine fun with work आपके काम में मजा डालेगी। ऐसा क्या भाई, साइकिलिंग से क्या मजा, एक्सरसाइज हो जाएगी थोड़ी देर के लिए, एक दिन का मजा रहेगा जिस दिन पहली बार जाओगे, फिर दो दिन का मजा, एक महीने बाद आपको कोई मजा नहीं लगेगा वो, फिर तो आपको डेली रूटीन में आपको एज आ वर्क उसको करना है। समझ में आया कि नहीं आया?
हाँ।
यस और नो? ओके, तो इस तरीके से आप UNSEEN PASSAGE को आप SOLVE करेंगे, ठीक है, डन। तो इस तरीके से UNSEEN PASSAGE को आपको ये SOLVE करना है। पैसेज नंबर 3 एंड 4 हमारे दोनों हो चुके हैं। अब हम इसके बाद पैसेज नंबर, अ, नेक्स्ट पैसेज डिस्कस करेंगे अपने चैप्टर टेस्ट नंबर 3 के। थैंक यू सो मच, हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।